साथियों नमस्कार दोस्तों, अपन यहाँ आज बात करेंगे जो हाई कोर्ट ने आरपीएससी को कहा है कि आप 17 दिसंबर तक अपना जवाब दें, तो उस जवाब में क्या पॉजिटिव कुछ आएगा या कुछ नेगेटिव आएगा, ठीक है ना। तो उससे पहले मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा, जो न्यूज़ के माध्यम से आप सभी ने पढ़ लिया होगा, नहीं पढ़ा है तो मैं आपको एक बार इसको पढ़ के दिखा देता हूँ, फिर आपको इसको बता देता हूँ आगे की प्रक्रिया क्या हो सकती है, ठीक है। देखो दोस्तों, इसमें ये लिखा हुआ है कि हाई कोर्ट ने आरएएस भर्ती 2021 परीक्षा की उत्तर कुंजी को चुनौती देने के मामले में आरपीएससी से 17 दिसंबर तक जवाब देने के लिए कहा है, ठीक है ना। जस्टिस महेंद्र गोयल ने यह निर्देश अंकित शर्मा व अन्य की याचिका पर दिया है। अधिवक्ता आर आरपी सैनी ने बताया कि 625 पदों के लिए आरपीएससी ने आरएएस प्री परीक्षा 27 अक्टूबर 2021 को आयोजित की थी। परीक्षा के बाद 19 नवंबर 2021 को परिणाम जारी कर उत्तर कुंजी जारी की गई। कहने का मतलब है जो उत्तर कुंजी जारी की गई थी तो उसमें काफ़ी विसंगतियाँ थी, ठीक है ना। तो जो याचिका लगाई गई थी, जो इसका आरपीएससी को जवाब देना है 17 दिसंबर को, देखो उसमें क्या आएगा, यानी जो आरपीएससी है वो भी अपना यहाँ पर पक्ष रखेगी। तो निश्चित रूप से साथियों आप टेंशन मत लेना, क्योंकि काफ़ी ऐसे क्वेश्चन थे जिनको पिछली भर्तियों में बिल्कुल राइट माना गया था, ठीक है ना। हाँ, तो उनको क्वेश्चनों को आपके नंबर मिले या ना मिले, लेकिन इतना ज़रूर है कि जो फैसला है वो काफ़ी हद तक आपके पक्ष में ही जाने वाला है, क्योंकि पूरे प्रूफ हैं जिन क्वेश्चनों को वहाँ पर आरपीएससी ने गलत निकाला है पिछली भर्तियों में, उन्हीं को आरपीएससी ने सही निकाला था, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं आपके हक की जीत होगी, तो इसके लिए आपको टेंशन करने की आवश्यकता है नहीं, बस कुछ दिन ही शेष हैं, ठीक है ना। और नहीं होगा तो फिर अपन आगे की ओर प्रक्रिया अपनाएंगे। और दोस्तों देखो, इससे नुकसान क्या है, विद्यार्थियों का ही नुकसान हो रहा है। क्यों भाई, देखो इसमें समय की बर्बादी हो रही है, क्योंकि भाई सरकार तो यही चाह, आरपीएससी यही चाहेगी कि भाई चलो इस भर्ती को और लंबा खींचा जाए ताकि जो अगली भर्ती है उसको निकालने में कुछ समय और लगे, ठीक है ना। तो दोस्तों ये तो पता नहीं कानून के कैसे सिस्टम है, तो मैं तो हरदम एक ही बात कहता हूँ कि सरकार को ऐसे नियम बना देने चाहिए, अपने सभी बोर्ड को एक आदेश दे देना चाहिए कि जो भी क्वेश्चन यानी जो प्रश्न पत्र बनाने वाला जो भी कमेटी है, यदि आप बनाते हैं तो आपको आजीवन सस्पेंड कर दिया जाएगा और आपकी जो भी संपत्ति आपने जो भी सैलरी ली है उसको वापस ले लिया जाएगा, ठीक है ना। कहने का मतलब कानून इसके लिए होना ज़रूरी है, तभी जाके जो भर्तियां हैं वो समय पर हो पाएंगी, नहीं तो विद्यार्थियों के साथ ऐसा ही अन्याय होता रहेगा और विद्यार्थियों की जो उम्र है वो ऐसे ही निकलती चली जाएगी, ठीक है। जो प्रतिभाशाली हैं वो अपनी प्रतिभा का सही समय पर है उपयोग नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो थोड़ा अपन वेट करते हैं, तो क्या फैसला होता है, इतना ज़रूर है कि फैसला आपके पक्ष में ही आने वाला है, ठीक है ना। तो थोड़ा धैर्य बनाए रखें। तो जय हिंद, जय भारत।